मैं आप सबको ये बताना चाहती हूं कि सोनु निगम जी खुद पांच रुपए में दिल्ली की राम लीला में गाना गातु थे आप बताए सोनु निगम जी आप से ये बात कही गए कि नहीं कही गए भूशन जी पे एक लड़की ने आरोप लगाया मेटू का नमस्कार दोस्तों कुछ दिनों से सोनु निगम जी जो है वो कैमपेण चला रहे हैं टी सीरीज और भूशन कुमार जी के प्रती तो इस सिलसिले में मैं ये बोलना चाहती हूं कि टी सीरीज ने आज तक हजारों कलाकारों को ब्रेक दिया है जो कि आउटसाइडर्स हैं जो इंडस्ट्री से नहीं जुड़े हूए उसमें म्यूजिक डिरेक्टर्स हैं, सिंगर्स हैं, लिरिसिस्ट हैं, आक्टर्स हैं, डिरेक्टर्स हैं मैंने खुद अपनी डिरेक्टर्ट पिल्म यारिया में दस न्यू कमर्स को चांस दिया उसमें से चार लोग नेहा ककर, रकुल पीट सिंग, हिमांच कोली और कंपोजर आर को आज बड़े हो चुके हैं और सोनु निगम जी से मैं ये पूछना चाहूँगी कि वो बोल रहे हैं कि इंडस्ट्री में टालेंट को सही दिशा नी मिलती तो सोनु जी आप तो लेजेंड है, आप तो बहुत बड़े कलक आ रहें, आप ने आज तक कितने लोगों को चांस दिया है आप तो बहुत बड़े लेजेंड है, आप तो कहीं से भी लोग, आपके पास तो कितने लोगों आते होंगे कि सोनु जी हमारी मदद कर दीजिए, मेरे बेटे की मदद कर दीजिए, मेरी बच्ची की मदद कर दीजिए, हमें मिलवाद दीजिए, ती सीरीज में हमें चांस दिलवा दिजे आप तो आज तक T-Series में निया कि इसको चांस दे दो, इसको में यह बहुत बड़ा टालेंट है, इसको आप चांस दीजे, आप ने तो कभी किसी को चांस दिलवाने की बात नहीं की, आप नहीं कोई टालेंट आज तक इंडस्ट्री में इंप्रेड्यूस किय तो एक बात मैं आपको बता दूँ सोनु निगम जी कि सोशल मीडिया पर क्यामरी के पीछे छुपके बोना बहुत असान है पर आपने खुद ग्राउंड लेवल पर कितने टालेंट को आगे बढ़ाया किसी को में अपने सिवा अपने आपको छोड़के आपने किसी भी टाले में काम कर रहे हैं आज की देट में आप देख लीजिए वो आउटसाइडर वो इंडस्ट्री किड्स नहीं है उनका इंडस्ट्री से कोई भी लेना देना नहीं है फिर भी हम उनको नए टालेंट को दून रहे हैं और उनको चांस दे रहे हैं दूसरी बात जो आपने बोली कि अपने वीडियो में वो आपने यह बोली कि खुषण जी आपके पास आए और उनोंने आपसे कहा कि भाई प्लीज मुझे बाला साथ हकरी से मिलवा दीजे प्लीज मुझे समिता ठाकरे से मिलवा देजे, प्लीज मुझे सहराश्री से मिलवा देजे मैं आप सबको ये बताना चाहती हूँ कि सोनु निगम जी खुद पांच रुफ़ए में दिल्ली की राम नीला में गाना गाती थे वहां से इनको स्पॉट किया गुलशन कुमार जी ने, उन्होंने इनका टालेंट पर इचाना, इनको टिकेट्स दी प्लाइट की, इनको बॉम्बे बुलाया और इनसे कहा गया कि मैं बेटा, मैं तुझे बहुत बड़ा कलाकार बुना हूँगा आप बताएए सोनु निगम जी, आप से ये बात कहीं गई कि नहीं कहीं गई, कि आपको बहुत बड़ा कलाकार बनाएंगे, कहीं गई, और बुलशन जी ने, आपके इतनी आइबम्स की, इतनी फिल्म्स की, आपको इतना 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 उच्छे मुकाम पर पहुंचा रहा आप ये मैं बताते हो, उससे पहले मैं अपने को शेरू को बुलाना चाहूंगी, ये शेरू है, और ये शेरू मैं तुम से पोचना चाहते हो कि तुम कहां से हो? यह मैं मध्वनी बिहार से हूँ. और तुम कितने साल से पीसी इसीरीज में ओ? मैं Pennsylvania,19 just Samunji तो तुम मुझे क्या अब बितारक है Consonok Nikamji ? मुझे माल existed कि अपड़ नहीं MARK मुझे आप लुख जी जी ने इनको दिली से बंबाई लाए थे मैं गुर्शन जी के साथ ही उस्टे में था बुर्शन जी नहीं थे थे उनके पाथ वह से छोड़ी इसकुटी होती है ना उस भी आते थे हम आम आरे ओफीस में वह रिश्वर्शन बैठे रहे थे किना पिस साब आते थे तो उनसे जो भी है आज जो भी है सब गुल संजी के वजे सही है जो कि मेरे हैं सारे हैं सोनो जी कि आप जानते होंगे हमारे घर के कुक है और 88 से हमारे घर में एनिवेस अब मैं यह बताना चाहती हूं कि 1998 में जब T-Series की पामली के साथ यह हादसा हुआ था और बुल्शन कुमार जी को खतम कर दिया गया था तब शोनो निगम जी ने क्य तो सुनो निगम ने सोचा कि अब तो T-Series का क्या होगा T-Series का तो कुल करता धरता है नहीं ननो यानि कि बूशन कुमार जो कि बेटे हैं वो तो सिरफ 18 साल के उनको तो कुछ आता दो दोता है ने वो तो कुदी मेरे पास आके हेल्प कर रहे हैं मांग रहे हैं कि भाई मु वो नहीं थी कोई भी इनको थाइमफुलनेस नहीं थी कि T-Series न मुझे इतना आगे बढ़ाया आज T-Series फामली में इतनी बड़ी प्रॉब्लम आई है तो मैं इनके साथ खड़ा रहा हूँ मैं भूशन की हेल्प करूं और उसको मिलवाओं लोगों से रादर ये तो भूशन जी ने इनसे मदद मांगी कि भाई प्लीज मेरे लिए दिवाना आइल्बम कर तो कि ये तो भई पूरी तरह से एसान फरा मोशो के दूसरी कंपनी में चले गए और इनोंने आटिटूड दिखाया कि वो मेरे सामने हाए मुझसे मदद मांगे और मदद इनोंने करी भी और उसका भी हैसान जता रहे हैं इन्होंने दिवाना आइल्बम करें ठीक है फिर उसके बार इन्होंने जो वीडियो में दूसरी बात करी वो ये कही है कि भूशन जी ने इनसे मदद मांगी कि भाई मुझे अब्बू सलीन से बचाने अब मैं आपसे ये पूछना चात अब्बू सलीन से डेफिनेटली थे तब ही तो वो उनके पास मदद मांगने आए और इन्होंने खुद अपने वीडियो में बोला है कि वो उनके पास मदद मांगने आए नेक्स चीज जो मैं ये बोलना चाहती हूं कि सोनो जी ने बोला है कि भूशन जी पर एक लड़की ने आरोप लगाया मीटू का और उसके बार वो आरोप वापिस ले लिया गया और भूशन जी ने माफिया की चाल चली पर मीडिया को सब पता है मतलब भूशन जी मीटू लेकिन ये बात माफिया ने दबाने अब मैं आपको ये बताना चाहतूं सोनो जी कि मीटू एक बहुत अच्छी मूवमेंट थी जो स्टार्ट की गई इसलिए ताकि इस साइटी में जो ऐसे लोग है जो बुरे लोग है उनका सफाया हो सके पर इस मूवमेंट का बहुत सार अब एसे लोगों ने फायदा उठाया पैसे इंचने के लिए ब्लाक मेल करने के लिए किसी को किसी से वेंजन्स है तो किसी लड़की के कंधे पे बंदूख रख के चलाने के लिए और ऐसे हमें बहुत सारी ब्याक मेलिंग कॉल्स आई मीटू के टाइम पर उस टाइम पर ह काती और पुलस ने क्लिर करें मिटू किसी हम क्यों कि किसी लड़की को विडाव की लगा हम की यह क्यों उसको इसारा भरे बंदॉर में उसकी इज़त होता लेकिन उसी सुर्थ पाइसे बहुत से केसा आप और उसका फाइदा आप जैसे लोग उठाते और कई लड़कियों ने अड्मिट भी किया कि कई लोगों ने जो सच्छे दुश्मन है इंडस्ट्री में उन्होंने वो पीछे थे इस निली भगत के लेकिन देखी आप आज भी इसका फाइदा उठारे मैं पूछना चाहते हू मुझन खोनु नगम जी क्या है मीटू ओं लगा दूव उपने मीटू तो मैं लगा दूव आप मीटू भो जाएंगा मीटू रेपेस्त तो प्लीज सोच समझ की विडियों बनाए किजिए क्योंकि आप ने धंगाए विडियो में कि आप उस रड़की का व्रों का देंगे बेशक कीजिए पर नेक्स ताइम कोई भी वीडियो आउट करना हो याद रखिए प्रूफ के साथ कीजिए बिना प्रूफ के मीटू मुव्मेंट अब कोई मतलब भी नहीं है और कोई भी अगर बिना प्रूफ की कोई इल्जाम लगाता है क्योंकि जब से आपने ही अपना वीडियो ओन किया तब से वापस हमारे काल ब्लाकमेलिंग कॉल सुरू हो गये वापस के लड़किया उट गई है कि हमें तो सोनु निगम जी से इंस्पिरेशन मिल गई है हमें आ दाना था सोनु निगम जी और भूशन जी ने तो मुझे स्पेशली बोला था कि हमें चुप रहे हमें चुप का चुप चुपी तादे रखनी है लेकित आपने आपने अभी भी अपनी क्या आपनी क्या है आज भी हम कोशिच करते हैं टी सीरी से कि 80% लोग ना 100% लोगों क लोगों को काम नहीं मिल पाता है किसी म्यूजिक डिरेक्टर किसी कोई धून में कोई कलाकार जाता है कोई धून में कोई कलाकार जाता है 80% लोगों को काम मिल रहा है ना मार्टिक जो 20% को लोगों को काम नहीं मिल रहा वो कोई भी शुरू हो चाहिए कोई भी किसी पर भी सकता है तो ऐसा महाल है और आप ने जो को अपना वीडियो ओन किया तो मैं आपको बता दू कि अधियर साथ क्या हो अभी भी आपकी क्याम्पेंग जारी है आप इतने सारे सिंगर्स को अभी भी कठ्था कर रहे हैं और उनको एक गटबंदन बना रहे हैं और उनको भेका भेका कर जिनको काम नहीं मिल रहा है को वाटएवर रिजिब्स उनको काम इस बात में लगा रहे हैं इस पब्लिसिटी यह मुद्दे में लगा रहे हैं कि उनके आपके साथ मिल जाए और टी सीरीज को हम कैसे खतं करते हैं बुशिन कुमार को हम कैसे खतं करते हैं कि एक बाद मैं आपसे कहना चाहूंदी सोनु निकम जी आप किस टाइप की हैं यह तो आपकी बीवी ने क्लियर कर दिया था उन्होंने खुद आपको याद है आपकी बीवी ने खुद आप पर इल्जाम लगाए थे और फिर आप दूसरों पर इल्जाम लगाए ले और मैं चाहिए नियुक्त से मुझे मेरा अंसर में जब अर्जुन भगवान कृष्ण से पूचते हैं कि मुझे यूद नहीं लड़ना यह यूद लड़के किसका फाइना होगा तो भगवान कृष्ण अर्जुन को समझाते हैं कि योधा के लिए धारन से बढ़कर यूद लड़ अगर तुम यूद नहीं लड़ोगे तो तुम अपना यश्रवाओगे तुम्हारा अपियश होगा, तंसार में लोग तुम्हारे अपियश की चर्चा करेंगे और तुम्हारे दुश्मन हर तड़ा की कटू बचन बॉल कर तुम्हारा वर्णन करेंगे और वही हो रहे, सब तो कट्वर चिन बोल रहे हैं सारी दुनिया जैते कि मैंने बोला मुझे रेप द्रेट सारे हैं तो मैं यह कहना चाहूंगी कि जितने भी आप सिंगर्स को म्यूजिक डिरेक्टर्स को जिनके पास आज कोई काम नहीं है उनको भड़का रहे हैं उनको भड़काना बंद कीजिए क्योंकि अदर्वाइस रन भूमी ओपन है किसी को भी पब्लिसिटी के लिए रन भूमी में आना है यूद आन है